आज इस मॉडल के द्वारा हम देखेंगे कैसे हम 2D मॉडल से 2D शेप से 3D शेप बना सकते हैं जैसा कि आप इस मॉडल में देख सकते हैं कि यहाँ पर 2D शेप हमने निखा रखी हैं यह एक आयत है यह एक व्रिद है और यह एक ट्रिबूज है इसको electrical connections के द्वारा यदी motor की मदद से इसको घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं कि यह एक बेलन बन जाता है इसी प्रिकार से एक व्रिद को यदी हम घुमाएंगे तो यह एक गोला बन जाता है और इसी प्रिकार से यदी एक ट्रिबूज इसको 3D की तरह से घुमाएंगे तो यह एक शंकु बन जाता है छोटे बच्चों को यह 3D Shapes का concept समझाने के लिए 2D Shapes को घुमा कर हमने इस model के द्वरा बच्चों को यह समझाने का प्रयास किया है कैसे 2D Shapes से 3D Shapes बनाई जा सके है